आज के इस video के जरिए मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका फेसबुक पेज है, आप भी फेसबुक पेज का यूज करते हैं और उससे अर्निंग करते हैं, तो फ्रेंड्स ये सेटिंग आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए। इस video के जरिए मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने फेसबुक पेज से किसी भी बंदे को बैन कर सकते हैं या फिर उसे अपने फेसबुक पेज से रिमूव कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके फेसबुक पेज पे उस बंदे ने लाइक किया है तो वो रिमूव आप कर सकते हैं, ये आपके हाथ में होता है। तो फ्रेंड्स हो सकता है कि आपके कोई friend हो जिसे आप अपने फेसबुक पेज को दिखाना नहीं चाहते हैं, उसे हटाना चाहते हैं, उसने आपके फेसबुक पेज को लाइक कर दिया है तो उसे आप रिमूव करना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स आप बिल्कुल कर सकते हैं। इस video के जरिए मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप उसे कैसे रिमूव करेंगे। अगर आप उसे परमानेंटली बैन करना चाहते हैं तो आप बैन भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आप स्मार्टफोन का यूज करके उसे बैन करना चाहते हैं या फिर रिमूव करना चाहते हैं तो आप अपने फेसबुक पेज को डेस्कटॉप मोड पे ओपन करेंगे। फ्रेंड्स डेस्कटॉप मोड पे लॉगिन करेंगे और अगर आपके पास Laptop है तो मैं फ्रेंड्स आपको Laptop पे ही बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, मैं वहां पे आपको बताऊंगा कैसे उसे रिमूव करेंगे और उसे बैन कैसे करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे।
तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। अब सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद आप अपने फेसबुक डॉट कॉम पे अपने उस अकाउंट को लॉगिन कर लेंगे जिस अकाउंट पे आपका फेसबुक पेज बना हुआ है और आप जिस पेज से उस पीपल को हटाना चाहते हैं, उस पीपल को बैन करना चाहते हैं, उस पेज को ओपन कर लेंगे। फ्रेंड्स हमने यहाँ पे ऑलरेडी ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको इसी फेसबुक पेज पे आपको पीपल को बैन करने के लिए सिखाऊंगा। अगर आप अभी तक इस फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो फ्रेंड्स इस फेसबुक पेज को फॉलो जरूर करें, क्योंकि मैं जो video यहाँ पे डालता हूँ वही video YouTube पे भी डालता हूँ फ्रेंड्स, इसलिए इस पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। अब सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में ढेर सारा सेटिंग्स देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइड में सबसे लास्ट में आपको ये सेटिंग बटन आपको देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स इस सेटिंग बटन पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आपका सेटिंग ओपन हो जाएगा और सबसे ऊपर यहाँ पे जनरल सेटिंग ओपन हो जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स स्क्रॉल करते हुए आपको नीचे आना है। जैसे ही नीचे आएंगे आपको पीपल एंड अदर पेजेस वाला यहाँ पे एक सेटिंग्स देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे इस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सभी पीपल आपको दिख जाएंगे, जितने भी बंदे आपके फेसबुक पेज को यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं या फिर फेसबुक पेज को लाइक किए हैं, सभी का यहाँ पे आपको अकाउंट दिख जाएगा। अब यहाँ पे आप जिसको बैन करना चाहते हैं फ्रेंड्स उसको यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पे इसे ब्लर कर दिया हूँ, इसे हाइड कर दिया हूँ, इसलिए यहाँ पे नाम आपको शो नहीं हो रहा होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मार्क करने के लिए एक बॉक्स दिखेगा, आप जिसे भी बैन करना चाहते हैं उसके बगल में एक मार्क लगा देंगे कुछ इस तरह से। जैसे मैं यहाँ पे आपको डेमो दिखाने के लिए एक मार्क लगा के आपको बैन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने एक पे मार्क लगा दिया। मार्क लगाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको गियर बटन दिखेगा। यहाँ पे आप रिमूव फ्रॉम पेज लाइक से आप इसे रिमूव कर सकते हैं, यानी कि आपके पेज लाइक से बाहर हो जाएंगे। अगर यहाँ पे बैन फ्रॉम पेज करेंगे तो ये आपके पेज से बैन कर दिया जाएगा।
और फ्यूचर में कभी भी इस बंदे को आपका फेसबुक पेज शो नहीं करेगा। तो फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से यहाँ पे रिमूव फ्रॉम पेज लाइक कर सकते हैं या फिर बैन फ्रॉम पेज भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से आप अपने फेसबुक पेज से किसी भी बंदे को रिमूव कर सकते हैं या फिर उसे बैन कर सकते हैं फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स ये video आपको कैसा लगा? video अगर अच्छा लगा तो हमारे इस video को like जरूर करें और हमारे इस चैनल Powerful Fact को भी सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन का बेल बटन भी प्रेस कर दे। मिलते हैं एक पावरफुल एजुकेशनल video के साथ, तब तक के लिए बाय।